तो बच्चों कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं एक्सरसाइज 1.2। लेकिन एक्सरसाइज को स्टार्ट करने के पहले हम क्या देखेंगे, कुछ बेसिक कंसेप्ट देखेंगे और फिर उसके बाद हम एक्सरसाइज को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पढ़ना क्या है, रिलेशन पढ़ना है। अब रिलेशन पढ़ने के पहले हम क्या देखेंगे, ऑर्डर पेयर के बारे में देखेंगे, फिर इक्वलिटी ऑफ ऑर्डर पेयर्स, उसके बाद Cartesian product of two sets, फिर हम क्या देखेंगे, number of elements in the Cartesian products of two finite sets, ठीक है। उसके बाद फिर हम रिलेशन पे जाएंगे और फिर हम एक्सरसाइज 1.2 को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए बिना कुछ देरी के हम इसको स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इजी कंसेप्ट है, बस आप ध्यान से समझिएगा, आपको सब कुछ समझ में आएगा और एक्सरसाइज तो बहुत ईजी है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या समझेंगे, ऑर्डर पेयर। अब ये ऑर्डर पेयर क्या होता है, तो यहाँ पे देखो मैंने दो सेट लिखा, जैसे यहाँ पे सेट ए में एलिमेंट्स हैं 1 और 2, ठीक है, और जो सेट बी है ना इसके अंदर एलिमेंट्स हैं ए बी सी, ठीक है। तीन एलिमेंट्स ले लेते हैं A B C. Set B is equal to A comma B comma C, ठीक है। ये दो सेट हो गए, दो सेट्स हो गए ए और बी, और इनके अंदर ये एलिमेंट्स हैं। अब ऑर्डर पेयर क्या होगा, तो देखो जैसे मैंने क्या किया ना, सेट ए से 1 को ले लिया और सेट बी से ए को ले लिया, ठीक है। तो ये क्या है बताइए, ऑर्डर पेयर, ठीक है। क्या है, ऑर्डर पेयर। ऑर्डर पेयर यानी क्या होता है, एकदम सिंपल लैंग्वेज में आप समझिए, पेयर यानी क्या होता है, जोड़ी, है ना। दो दो चीज़ के ऐसे जब हम जोड़ी बनाते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, पेयर कहते हैं। और ऑर्डर मतलब क्या होता है, एक क्रम में, ठीक है। तो जब हम एलिमेंट्स को क्या करते हैं, एक ऑर्डर में अरेंज करते हैं, यानी मतलब उसको पेयर में भी लिखना है, ठीक है, यानी दो दो ही होने चाहिए। जैसे यहाँ पे ये जो ब्रैकेट है इसमें बस दो ही एलिमेंट्स होने चाहिए इस तरीके से, जैसे ऐसे होता है ना एक्स कॉमा वाई वैसे, ठीक है। तो जब हम क्या करते हैं, एलिमेंट्स को एक ऑर्डर में अरेंज करते हैं तो फिर हम उसी को क्या कहते हैं, ऑर्डर पेयर्स कहते हैं, ठीक है। क्लियर है आपको? तो यहाँ पे ये एक ऑर्डर पेयर हो गया। उसके बाद अब समझिए मैंने क्या किया ना, पहले ये जो सेट बी था उसका एलिमेंट ले लिया ए और फिर सेट ए का एलिमेंट लिया 1। अब बताइए क्या ये दोनों इक्वल है? जी नहीं, ये दोनों इक्वल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ऑर्डर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या किया था, पहला एलिमेंट सेट ए से लिया था, दूसरा एलिमेंट सेट बी से लिया था, है ना। और इसमें हमने क्या किया, पहला एलिमेंट ए से लिया, दूसरा एलिमेंट नहीं, पहला एलिमेंट बी से लिया और दूसरा एलिमेंट ए से लिया, यानी ये दोनों इक्वल नहीं हो सकते। ये बात आप लोग ध्यान में रखिएगा। अभी आपको ऐसा दिखा तो आप ये मत सोचो कि ये दोनों बराबर है, नहीं नहीं ये बराबर नहीं है। यहाँ पे ऑर्डर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तभी तो इसको ऑर्डर पेयर कहते हैं, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं? तो बस इतना सही है ऑर्डर पेयर का कंसेप्ट, ज़्यादा कुछ इसमें डिफिकल्ट नहीं है, बहुत ही ईजी है, बस आप समझो तो सही, ठीक है। वैसे ही मैंने यहाँ पे देखो इस तरीके से लिख दिया, ये जो हमारा सेट ए है इसमें से मैंने ये वाला एलिमेंट ले लिया, सेट बी से मैंने आ, क्या ले लिया, समझिए बी को ले लिया, तो ये भी क्या हो गया जी, एक ऑर्डर पेयर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे अगेन आपको बताना चाहूँगी, कि आप ये मत समझना कि बी और टू दोनों क्या है, बराबर है, दोनों बराबर नहीं है, ठीक है, क्लियर है। चलिए अभी आगे बढ़ जाते हैं। अब हम क्या देखेंगे, इक्वलिटी ऑफ ऑर्डर पेयर्स, ठीक है। तो समझिए आपके पास इस तरीके से दो ऑर्डर पेयर हैं, you have two order pairs, A comma B and C comma D are equal. आप समझो, ठीक है, ये दोनों कब इक्वल होंगे, जब इफ एंड ओनली इफ, देखो ये क्यों लिख रही हूँ, ध्यान से देखना, if and only if, if and only if A is equal to क्या होगा, सी होगा और B is equal to D, ठीक है। तो ये मैंने लिखा क्या है, मैं आपको थोड़ा सा समझाती हूँ। देखो इसमें मैंने क्या बोला है कि ये जो आपका ऑर्डर पेयर है ना, ये दोनों, ये दोनों कब इक्वल होंगे, जब इफ एंड ओनली इफ, यानी केवल और केवल ये दोनों तब इक्वल होंगे जब ए का वैल्यू सी के इक्वल होगा, यानी A is equal to C होगा और B is equal to D होगा। तो अगर ऐसा हो रहा है तो आप क्या बोलोगे कि ये दोनों ऑर्डर पेयर्स क्या है, इक्वल हैं, ठीक है। अब देखो इसको लेकर के आपको क्वेश्चन किस टाइप के पूछे जा सकते हैं उसको आप जरा समझ लीजिए। एक क्वेश्चन हम देख ही लेते हैं फाइनली। यहाँ पे मैंने लिखा x प्लस थ्री और यहाँ पे लिख दिया y माइनस टू, ठीक है। और फिर यहाँ पे एक ऑर्डर पेयर लिखा मैंने टू कॉमा थ्री, ठीक है। और मैं क्या बोल रही हूँ कि ये दोनों जो ऑर्डर पेयर्स है ना, ये दोनों क्या है, इक्वल है, ठीक है। तो अगर ये दोनों ऑर्डर पेयर्स इक्वल होंगे तो फिर इनके जो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स हैं वो भी क्या होंगे, आपस में इक्वल होंगे। जैसे कि x प्लस थ्री ये किसके इक्वल होगा, तो टू के इक्वल होगा, है ना। क्योंकि मैंने क्या बोला है कि ये दोनों, मतलब ये जो दोनों ऑर्डर पेयर्स है ये दोनों क्या है, इक्वल है। तो अगर ऐसा है तो ये जो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स होंगे ये आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे, यानी x plus three is equal to क्या होगा, टू होगा। अभी देखो इस इक्वेशन की मदद से आप x का वैल्यू निकाल सकते हो, है ना। और आपसे यही तो सवाल पूछा जाएगा, ऐसा दे दिया गया और बोला जाएगा कि आप x का वैल्यू बताइए, y का वैल्यू बताइए, तो बहुत ही सिंपल तरीके से आप लोग निकाल सकते हो। यहाँ पे बताइए x का वैल्यू क्या होगा, तो x is equal to three को उधर ले लो, टू माइनस थ्री यानी x का वैल्यू यहाँ पे माइनस वन आ गया। उसके बाद y का वैल्यू अगर आपको निकालना है तो y minus two is equal to क्या होगा, इसका करस्पॉन्डिंग एलिमेंट थ्री है ना, तो यहाँ पे थ्री, अब माइनस टू को उधर ले लीजिए तो थ्री प्लस टू हो जाएगा, यहाँ पे फाइव, यानी y का वैल्यू क्या आ गया, फाइव आ गया, ठीक है। तो एक्सरसाइज में आपसे ना इसी तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाएँगे, तो आप इसके लिए तैयार रहिएगा। आपको तो समझ में आ ही गया होगा ना, ऐसे दो ऑर्डर पेयर्स दे दिए जाएँगे, बोला जाएगा इक्वल, उसमें आप एक्स और वाई के वैल्यू निकालो, ए बी का वैल्यू निकालो, ऐसे पूछा जाएगा तो आप निकाल सकते हो बहुत ही सिंपल तरीके से, ठीक है। तो ये दोनों कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट हम किसकी बात करेंगे, Cartesian product of two sets.
ये क्या होता है? सबसे पहला सवाल, प्रोडक्ट मतलब क्या होता है जी? मल्टीप्लाई, ठीक है। पहले भी आपने सीखा है टेंथ स्टैंडर्ड में, नाइन्थ स्टैंडर्ड में, एट्थ स्टैंडर्ड में, वहाँ पे जब भी प्रोडक्ट आता था तो हम लोग क्या लिखते थे? ऐसे मल्टीप्लाई, ठीक है। तो Cartesian product of two sets क्या होता है, समझिएगा इसको। जैसे यहाँ पे सेट ए है, इसके अंदर एलिमेंट्स हैं वन टू थ्री, ठीक है। फिर आपका सेट बी है जिसके अंदर एलिमेंट्स हैं एक्स वाई और जेड, ठीक है। अब आपको Cartesian product of two sets बताना है, तो इसका मीनिंग क्या होता है समझो। ऐसे प्रोडक्ट यानी क्या, मैंने बोला मल्टीप्लाई, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ए इंटू बी लिख दिया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, Cartesian product of two sets, ठीक है। अब आपको ये मिलेगा कैसे, देखो बहुत ही सिंपल है। अच्छा, इसको पढ़ा कैसे जाता है, इसको बोला जाता है ए क्रॉस बी। याद रखना हमेशा, मैं यहाँ पे लिख करके आपको बताती हूँ। देखो ए क्रॉस बी, ठीक है। तो ए क्रॉस बी आपको कैसे मिलेगा, देखो क्या करना है आपको, यहाँ पे एक ब्रैकेट बनाइए। अब देखो सबसे पहले क्या आया है यहाँ पे, ऑर्डर देखो, ऑर्डर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो पहले क्या है, ए है, तो आप जो पहला एलिमेंट यहाँ पे लोगे ना वो सेट ए से लोगे, ठीक है। फिर दूसरे नंबर पे क्या है, बी है, तो जो दूसरा एलिमेंट लोगे ना वो किससे लोगे, तो सेट बी से लोगे, ठीक है। तो सेट ए में पहला एलिमेंट इज वन और सेट बी में पहला एलिमेंट क्या है, एक्स। समझ में आया। फिर उसके बाद आप आगे इसको करिए, तो देखो ये जो वन है ना, इसका पेयर आप सेट बी के हर एक एलिमेंट के साथ बनाओगे। तो पहला तो हमने ले लिया, देखो ये लिया, फिर इधर से ये ले लिया, ठीक है। अभी इधर वन लिखना, उसके बाद ये तो हो चुका है ना, देखो यहाँ पे लिख चुके हैं, अभी वाई को लेना, ठीक है। इसी तरीके से आपको आगे भी लेते जाना है। अच्छा इसको मैं मिटा देती हूँ, दो आपके समझने के लिए काफी है, ठीक है, दो ही लेते हैं। समझ में आया। तो देखो हमने क्या किया, वन का पेयर एक्स के साथ भी बनाया, वन का पेयर वाई के साथ भी बनाया, ठीक है, इतना क्लियर है। अब उसके बाद हम टू ले लेंगे और टू का पेयर इन दोनों के साथ बनाएंगे, सबसे पहले एक्स के साथ, उसके बाद वाई के साथ। फिर हम थ्री को ले लेते हैं, थ्री का पेयर एक्स के साथ और फिर थ्री का पेयर वाई के साथ। तो ये क्या हो गया, Cartesian product of two sets, ठीक है। आपको समझ में आया ए क्रॉस बी कैसे निकाला जाता है। तो ऐसे टाइप के क्वेश्चंस भी आपको एक्सरसाइज में पूछे जाएंगे, ठीक है। आपको ना ऐसे दो या फिर तीन सेट्स दिए रहेंगे, वहां पे बोला जाएगा कि ए क्रॉस बी निकालो, बी क्रॉस ए निकालो। अच्छा अगर मैं आपसे पूछती, ध्यान से देखो, अगर मैं आपसे पूछती कि बी क्रॉस ए बताइए, तो क्या करते, ये जो पहला एलिमेंट, मतलब ये जो पहला वाला प्लेस है ना, इसमें आप कौन सा एलिमेंट लेते, तो सेट बी से आप एलिमेंट लेते। जैसे सेट बी में पहला एलिमेंट क्या है, एक्स है, ठीक है। अभी एक्स की जोड़ी हर एक एलिमेंट के साथ बनाओगे तो एक्स कॉमा वन आ जाएगा, फिर एक्स कॉमा टू आएगा, फिर एक्स कॉमा थ्री आएगा। अब उसके बाद वाई को लेते तो वाई की जोड़ी हर एक इधर एलिमेंट के साथ बनाते तो y comma one, y comma two और फिर यहाँ पे वाई कॉमा थ्री। समझ में आया। तो ये होता है आपका ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए, ठीक है, इतना क्लियर है।
अब नेक्स्ट हम किसकी बात करेंगे? Number of elements in the Cartesian product of two finite sets ठीक है, जैसे आपके पास ये दो फाइनाइट Sets हैं, इसमें एलिमेंट है, चलो यही ले लेते ना, वन टू थ्री, ठीक है। फिर यहाँ पे सेट बी है जिसके अंदर एलिमेंट्स है एक्स कोमा वाई। आपको क्या बताना है? नंबर ऑफ एलिमेंट्स बताना है कि ये जो आपका Cartesian प्रोडक्ट होगा उसमें कितने एलिमेंट्स आएंगे, वो आप कैसे बताओगे? बहुत ही सिंपल है। देखो सबसे पहले एन ऑफ ए निकाल लो, एन ऑफ ए, तो ये सेट के अंदर कितने एलिमेंट्स है? एक दो तीन। फिर एन ऑफ बी निकाल लीजिए, एक दो, चलिए अच्छी बात है, एक दो, तो यहाँ पे लिख देंगे दो। फिर आपको नंबर ऑफ एलिमेंट्स बताना है ना, तो यहाँ पे लिखिए number of elements in Cartesian product of two finite sets, यानी इस तरीके से A into B, A cross B, ठीक है, क्रॉस बोला जाता है। तो कैसे निकालोगे? देखो एन ऑफ ए लिखना, N of A into into है ना, फिर उसके बाद एन ऑफ बी, तो एन ऑफ ए क्या है? थ्री, और एन ऑफ बी क्या है? टू, तो थ्री टू सा क्या हो जाएगा? सिक्स। यानी ये जो आपका आ, मतलब Cartesian प्रोडक्ट होगा उसमें कितने एलिमेंट्स होंगे? तो छः एलिमेंट्स होंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे देखो कितने कितने एलिमेंट्स थे, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, छः छः एलिमेंट्स थे ना। देखो तो ये बात एकदम सच है, समझ में आया। तो अगर आपसे कहीं पे नंबर पूछा गया तो आप इस तरीके से बता सकते हो, ओके। तो यहाँ पर हमने चार चीज़ें समझ ली हैं, ऑर्डर पेयर, फिर इक्वलिटी ऑफ ऑर्डर पेयर्स, फिर उसके बाद Cartesian product of two sets, फिर number of elements in the Cartesian products, ठीक है, product of two finite sets. अभी नेक्स्ट हम क्या सीखेंगे? रिलेशन, है ना। मैंने आपको बोला था कि हमें यहाँ पर रिलेशन एक्चुअल में समझना क्या था, रिलेशन, लेकिन रिलेशन के भी पहले ये सारी चीज़ें सीखना बहुत ही ज़रूरी था, ठीक है। तो चलिए आप इसको लिखिए, उसके बाद हम देखते हैं कि रिलेशन क्या होता है। तो चलिए अभी हम समझ लेते हैं कि रिलेशन क्या होता है। तो देखो मैंने यहाँ पर डेफिनेशन लिख करके रखा हुआ है। चलिए सबसे पहले डेफिनेशन को रीड करते हैं, उसके बाद मैं आपको एग्जांपल की मदद से भी समझाऊंगी कि रिलेशन क्या होता है, ठीक है। तो बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, अगर आपको ये डेफिनेशन समझ में नहीं आया तो कोई नहीं, जब ये एग्जाम्पल देखोगे तो सारी चीज़ें खुद ब खुद क्लियर हो जाएंगी। तो क्या बोला जा रहा है यहाँ पे ध्यान से देखो, if A and B are two non empty set, A और बी ये दोनों क्या है, टू नॉन एम्प्टी सेट है, then any subset of A cross B is called relation from A to B. Relation किसको कहा जाता है? जैसे समझिए आपके पास ना A और B ऐसे करके दो Sets हैं, ठीक है। तो वहां पे हमने क्या निकाला ऐसे A cross B, A cross B मतलब Cartesian product of two sets. अभी अभी उधर देखा था ना, पीछे हमने देखा था, ठीक है। तो यहाँ पर रिलेशन क्या होगा स्टूडेंट, ये जो आपका Cartesian प्रोडक्ट है ना दो Sets का, तो ये जो रिलेशन है ये क्या होगा, it is a subset of Cartesian product of two sets, यानी इसके अंदर जो एलिमेंट्स होंगे उन्हीं में से एलिमेंट इसके अंदर आएगा, ठीक है, इसके बाहर से नहीं आ सकता। सबसेट मतलब क्या होता है, आपने पीछे देखा था ना Sets के बारे में, जैसे यहाँ पे, यहाँ पे देखो मैं लिखती हूँ सेट ए, इसके अंदर एलिमेंट्स है ए बी सी और ये डी, ठीक है, ए बी सी बस ले लेते हैं। और फिर फिर यहाँ पे बी मैंने ले लिया, ए बी सी और ये डी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या बोल सकती हूँ कि ये जो मेरा सेट ए है, set A is the subset of set B, है ना, क्योंकि देखो ये जो आपके ए के एलिमेंट्स है वो कहाँ से आए हुए हैं, मतलब ए के सारे एलिमेंट्स बी में प्रेजेंट है ना, यानी ए क्या हो जाएगा, सबसेट ऑफ सेट बी, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका आर है, मतलब जो आपका रिलेशन है वो क्या होना चाहिए, subset of A cross B. तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं स्टूडेंट, रिलेशन कहते हैं। अब रिलेशन ऐसा वैसा नहीं, मतलब एक रूल के थ्रू वो एक दूसरे से कनेक्टेड होना चाहिए। जैसे सेट ए है और सेट बी है, ठीक है, तो यहाँ पे एक ना मतलब कोई ना कोई ऐसा रिलेशन होना चाहिए। जैसे एक एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग समझते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझ में आएगा, ये बस आप समझ लो, ठीक है, ये एग्जाम्पल समझ लो, फिर रिलेशन आपका क्लियर, ठीक है। फिर नेक्स्ट टॉपिक पे हम चले जाएँगे। चलिए आपको समझाती हूँ। जैसे यहाँ पे सेट ए है, सेट बी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे रिलेशन के लिए क्या बोला गया है कि relation R is a relation, ठीक है। आर क्या है, R is a relation such that x comma y belongs to R if, देखो यहाँ पर रिलेशन क्या दिखाया जा रहा है, देखो x square is equal to y, पहले क्या होता है, एक्स होता है, बाद में वाई होता है, ठीक है, ऐसे होता है। तो एक्स स्क्वायर यानी जब आप इसका स्क्वायर करोगे तब आपको वाई मिलता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे समझो एक्स का वैल्यू वन है तो फिर वाई का वैल्यू क्या होगा, वन का स्क्वायर किया तो इधर वन, ठीक है। एक्स का वैल्यू वन है, इसका स्क्वायर करेंगे तो वन, ठीक है। अब दोनों जगह पे वन है तो आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, पर टेंशन ना लो। आगे देखो, समझिए एक्स का वैल्यू क्या है, टू है, तो वाई का वैल्यू क्या होना चाहिए, टू का स्क्वायर करोगे तो फोर, ठीक है, ऐसे। तो हमें क्या करना है, list the elements of R, तो फिर आर के एलिमेंट्स आप बताइए कि क्या क्या होंगे। तो चलिए आपको जल्दी से मैं बता देती हूँ, ठीक है। देखो इधर मैंने लिखा आर इज इक्वल टू, अभी इसके अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स आएँगे बड़े ही ध्यान से समझिएगा। देखो x and y belongs to R, right, तो समझिए एक्स का वैल्यू मैंने क्या ले लिया, वन ले लिया, तो फिर वाई का वैल्यू क्या आएगा, देखो यहाँ पे ये बताया गया है कि एक्स, एक्स का स्क्वायर करने पे वाई आता है, ठीक है। तो वन का स्क्वायर करोगे तो वन ही आएगा, मतलब ये एक एलिमेंट यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद अब समझिए मैंने, अ, सेट ए से ये वाला एलिमेंट ले लिया टू, ठीक है। तो अब टू का स्क्वायर करो तो क्या आएगा, फोर आएगा, और फोर यहाँ पे है, है ना, तो यहाँ पे फोर लिख देते हैं, ठीक है। देखो ये रिलेशन को ध्यान में रखना, x square is equal to y, इसको आप ध्यान में रखिएगा तभी इसको कर पाएँगे। फिर यहाँ पे थ्री मैंने ले लिया, तो थ्री का स्क्वायर करो नाइन, नाइन इधर सेट बी में है ना, तो जी हाँ इसको भी लिखोगे। उसके बाद यहाँ पे फोर है, चलिए ले लेते हैं फोर, फोर का स्क्वायर करो क्या होता है, सिक्सटीन होता है। तो क्या हम सिक्सटीन यहाँ पे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं क्या? नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि ये जो सिक्सटीन है ना, ये सेट बी के अंदर तो है ही नहीं, बस नाइन तक ही है। अब जब नाइन तक ही है तो यहीं तक लिखोगे ना, इसमें 16 तो है नहीं, तो फिर एक्स्ट्रा एलिमेंट आप कैसे लिख सकते हो, नहीं लिख सकते। ओके, तो यहाँ से आप इसको मिटा दीजिए, बस इतना ही लिखोगे, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका रिलेशन। अभी अभी मैंने आपको क्या बोला था कि ये जो रिलेशन है ये क्या होना चाहिए, subset of A cross B, मतलब Cartesian product हम लोग जो निकालते हैं उसका सबसेट होना चाहिए। तो यहाँ पे Cartesian product जरा फाइंड आउट करके मुझे बता दो क्या होगा, देखते हैं इसका सबसेट है कि नहीं, है ना। जो बात यहाँ पे लिखी हुई है वो सच है कि नहीं, चलो एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले ए है, बाद में बी है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले सेट ए के एलिमेंट लेंगे, उसके बाद, अ, बी के, ठीक है। तो पहले इधर से मैंने वन को ले लिया, तो अभी, अ, वन को ले करके हर एक एलिमेंट के साथ इसकी जोड़ी बनेगी वन कॉमा वन, फिर one comma four, then one comma nine, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद अभी टू को लिया, तो टू का जोड़ी हर एक एलिमेंट के साथ बनाएंगे, two comma one, two comma four और टू कॉमा नाइन, ठीक है। फिर उसके बाद इसी तरीके से थ्री को लेंगे, फिर थ्री का जो जोड़ी है हर एक एलिमेंट के साथ बनेगा three one three, अ, three four and three nine, समझ में आ रही है कि नहीं, ठीक है। ऐसे करके फिर आगे भी करते जाएंगे। ये जो फोर है, ठीक है, तो अभी फोर की जोड़ी हर एक एलिमेंट के साथ बनाओ, फोर वन, फिर यहाँ पे फोर, अ, फोर, ठीक है, ऐसे देखो फोर फोर, फिर यहाँ पे फोर नाइन। उसी तरीके से आगे भी जब आप करोगे तो ये फाइव को ले लो, ठीक है, तो फाइव का जो जोड़ी है वो हर एक एलिमेंट के साथ, तो फाइव वन फाइव फोर, उसके बाद क्या आएगा फाइव और नाइन, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा, बताइए, ए क्रॉस बी हो गया, ठीक है। तो ए क्रॉस बी के अंदर ये सारे एलिमेंट्स आएंगे। अब मैंने क्या बोला था कि आर क्या होना चाहिए, ये इसका सबसेट होना चाहिए। तो ध्यान से देखो वन कॉमा वन ये है क्या, ये वाला एलिमेंट इसके अंदर है, तो जी हाँ है, ये देखो ये है। फिर टू कॉमा फोर कहीं पे है, ये देखो यहाँ पे है, थ्री कॉमा नाइन ये देखो यहाँ पे है ना। मतलब जो मैंने बोला था वो एकदम सही बात है कि R is a subset of A cross B. समझ में आया आपको? तो ये होता है आपका रिलेशन। ओके, तो अब एक बार फिर से पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा। If A and B are two non empty sets then any subset of A cross B is called relation from A to B, यानी ए से बी का कुछ तो रिलेशन है। अब ये रिलेशन यहाँ पे डिफाइन किया गया था कि X square is equal to Y, मतलब एक्स का स्क्वायर करोगे तो फिर वाई का वैल्यू मतलब हमको मिलना चाहिए। तो इस प्रकार से, अ, सेट आर के अंदर ये सारे एलिमेंट्स आएंगे। अब ये आर क्या है, यही तो है आपका रिलेशन, ठीक है। क्लियर है कि नहीं आप लोगों को? बस ये इतना सा ही कंसेप्ट था, बाकी कुछ ज़्यादा इसमें है नहीं, ठीक है। अब समझिए मुझे एरो डायग्राम के थ्रू इसको रिप्रेजेंट करना है तो कैसे करेंगे।
एरो डायग्राम के थ्रू अगर आपको दिखाना है इसी को तो कैसे दिखाओगे? तो यहाँ पे एक इस तरीके से आप सर्कल बना दीजिएगा, ऐसा सर्कल नहीं है, ऐसा करके वो बनता है ना, ठीक है, वैसा। फिर इधर हमने ये बना दिया। अब ये हो गया आपका सेट ए, ये हो गया सेट बी, ठीक है। तो सेट ए के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स हैं? वन टू थ्री फोर और ये फाइव, ठीक है। फिर सेट बी के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स हैं? वन फोर और नाइन, ठीक है। अब देखो कौन कौन एक दूसरे से रिलेटेड है, तो वन कॉमा वन यानी one is related to one, फिर two comma four, two is related to four और थ्री थ्री कॉमा नाइन है ना, three is related to nine. बाकी इन दोनों का कुछ भी नहीं है, हाँ, ये दोनों किसी से भी रिलेशन में नहीं है ऐसा। अभी इसको पढ़ना कैसे है वो भी थोड़ा समझ लीजिए। तो यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूं कि वन का इमेज बताइए, तो वन का इमेज क्या होगा? वन, मतलब ये जो वन है ये क्या है, इस वन का इमेज है, और ये वन क्या है, तो इस वन का प्री इमेज है, ठीक है। मतलब देखो जैसे टू का इमेज अगर मैं आपसे पूछूं तो टू का इमेज फोर है, और फोर का प्री इमेज अगर मैं आपसे पूछती हूँ तो टू बोलोगे, ठीक है। नाइन क्या है, nine is the image of three and three is the pre image of nine. इस तरीके से पढ़ा जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। वन का इमेज वन, टू का इमेज फोर, थ्री का इमेज नाइन। अगर मैं आपसे फोर का प्री इमेज पूछूं तो टू, नाइन का प्री इमेज पूछूं तो थ्री। समझ में आया आपको? तो ये था रिलेशन का कंसेप्ट। अभी हमें एक और लास्ट कंसेप्ट सीखना है, वो क्या, टाइप्स ऑफ रिलेशन। ये सीख लिया ना, उसके बाद हम एक्सरसाइज को स्टार्ट करने के लिए एकदम तैयार है, ठीक है। तो चलिए आप इसको लिखिए, उसके बाद हम लोग देखते हैं टाइप्स ऑफ रिलेशन। अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ रिलेशन की। तो यहाँ पर हमको चार टाइप्स के रिलेशन सीखने हैं। पहला वन टू वन रिलेशन, जिसको इंजेक्टिव भी कहा जाता है, दूसरा मेनी टू वन रिलेशन, तीसरा इनटू रिलेशन, चौथा देखेंगे ऑन टू रिलेशन, जिसको हम लोग सर्जेक्टिव भी कहते हैं, ठीक है। अब चलिए एक एक करके समझते हैं कि ये सभी रिलेशन होते क्या है। तो समझिए ये आपका सेट ए है, सेट बी है, और यहाँ पर रिलेशन है फ्रॉम ए टू बी, ठीक है, ऐसा है। तो इसमें वन टू वन रिलेशन क्या होता है, देखो वन टू वन मतलब इसको नाम से समझने का प्रयास करो। वन टू वन यानी एक का रिलेशन एक ही के साथ होना चाहिए, एक का रिलेशन दो लोगों के साथ नहीं हो सकता। देखो यहाँ पे जैसे वन का रिलेशन टू के साथ है, तो अब वन का रिलेशन टू के साथ हो चुका है, ठीक है, तो अब वन का रिलेशन और किसी के साथ नहीं हो सकता। जैसे यहाँ पे टू का रिलेशन थ्री के साथ है, तो टू का रिलेशन और किसी के साथ नहीं हो सकता। थ्री का रिलेशन फोर के साथ है, तो अभी थ्री का रिलेशन और किसी के साथ नहीं हो सकता। तो ये होता है आपका वन टू वन रिलेशन, यानी एक का रिलेशन बस एक ही के साथ होना चाहिए, ठीक है। जैसे ये वन है तो इसका इमेज, अ, सेट बी में एक ही होना चाहिए, ठीक है, दो इमेज नहीं हो सकता। टू का इमेज थ्री है, एक ही है, राइट। फिर फोर का प्री इमेज थ्री है, तो ये क्या हो गया आपका वन टू वन रिलेशन, एक का रिलेशन एक ही के साथ होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको कुछ कंसेप्ट बताती हूँ, जैसे कि मैंने आपको ये नहीं बताया था डोमेन क्या होता है, ठीक है, डोमेन अभी नहीं बताया मैंने, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारी चीज़ें भी, डोमेन नहीं बताया। उसके बाद यहाँ पे रेंज क्या होगा ये भी जानना पड़ेगा आपको, और को डोमेन क्या होता है, ठीक है, को डोमेन। अब देखो यहाँ पे जैसे मुझे रिलेशन लिखना होगा तो मैं कैसे लिखूंगी, वन का रिलेशन टू के साथ, तो यहाँ पे लिखेंगे वन कॉमा टू, वन का रिलेशन टू के साथ है, फिर उसके बाद टू का रिलेशन थ्री के साथ है और थ्री का रिलेशन फोर के साथ है, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर रिलेशन लिख दिया, राइट। अब डोमेन क्या होगा, अगर मैं आपसे यहाँ पे डोमेन पूछूं तो डोमेन आप क्या बताओगे, तो देखो बहुत ही सिंपल है, बस ध्यान से समझना। यहाँ पे ये जो आपका पहला नंबर दिखाई दे रहा है ना, जैसे यहाँ पे देखो इसमें पहला ये है, फिर दूसरे वाले एलिमेंट में पहले प्लेस पे ये है, फिर तीसरे वाले में पहले प्लेस पे ये है, यानी वन टू थ्री आपके क्या हो जाएंगे डोमेन, ठीक है। तो जो आप रिलेशन लिखते हो उसमें पहले प्लेस पे, वैसे तो ये सभी हमेशा पेयर में ही रहेंगे ऐसे एक्स वाई, तो उसमें जो आपका एक्स होगा ना ये आपका क्या हो जाएगा डोमेन, ठीक है। ये समझो सभी एक्स है तो ये सभी क्या हो जाएंगे आपके डोमेन हो जाएंगे वन टू थ्री। अब रेंज क्या होगा, तो देखो अगर ये डोमेन है तो फिर रेंज क्या होगा, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना टू थ्री फोर, ये जो दूसरे नंबर पे है, ठीक है, दूसरे प्लेस पे ये जो नंबर्स आपको दिखाई दे रहे हैं ये सभी क्या हो जाएंगे रेंज हो जाएंगे, यानी इस तरीके से टू थ्री एंड फोर ये हो गया आपके रेंज, ठीक है। तो कभी भी आपसे अगर डोमेन और रेंज पूछा जाएगा आप बता सकते हो डोमेन मतलब क्या है, ये जो आपका पहले प्लेस पे ये सब नंबर्स है ये सभी हो जाएंगे आपके डोमेन। रेंज क्या होगा, जो दूसरे प्लेस पे नंबर्स है उनको हम क्या बोलेंगे रेंज बोलेंगे, ठीक है। इतना तो समझ गए। अब ये कोडोमेन क्या होता है, तो कोडोमेन ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट नहीं है, समझो ध्यान से। कोडोमेन मतलब क्या, जैसे कि ए का रिलेशन किसके साथ है, बी के साथ है, ठीक है। तो सेट बी के अंदर, ओके, ए का रिलेशन बी के साथ है ना, तो सेट बी के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सभी को यहाँ पे लिख दीजिए, यही आपका कोडोमेन हो जाएगा। तो two three four five six seven को लिख दीजिए, कोडोमेन मिल गया आपको। देखा आपने कितना आसान था, two three four five six seven, ठीक है। अभी ध्यान देना यहाँ पे डोमेन में बस यही सारे एलिमेंट्स आ रहे थे, बाकी बचे हुए सेट ए के एलिमेंट नहीं आ रहे थे, ठीक है। रेंज में भी यही चीज हो रही थी, लेकिन कोडोमेन में सब के सब एलिमेंट्स आएंगे सेट बी के, ओके। तो ये हो गया आपका कोडोमेन। क्लियर है ये बात, क्योंकि आपसे ये सारी चीजें पूछी जा सकती है एक्सरसाइज में, इसीलिए सब कुछ अभी से क्लियर करके रखो, ओके। तो यहाँ पे आपका one to one relation finished हुआ। अब हम देखेंगे मेनी टू वन रिलेशन। अब ये मेनी टू वन रिलेशन मतलब क्या होता है, तो मेनी मतलब क्या होता है, कई, वन मतलब एक, ठीक है। तो कई लोगों का रिलेशन एक के साथ हो सकता है, किसमें, मेनी टू वन रिलेशन में। जैसे कि वन का रिलेशन थ्री के साथ है, ठीक है, और थ्री का रिलेशन भी थ्री के साथ है। तो देखो यहाँ पे वन का रिलेशन भी थ्री के साथ है, ठीक है, और थ्री का रिलेशन भी थ्री के साथ है, यानी मेनी टू वन रिलेशन। देखो मेनी टू वन, अगर मैं ऐसे बोलूँ टू का रिलेशन फाइव के साथ है और फिर फोर का रिलेशन भी फाइव के साथ है, तो देखो मेनी टू वन रिलेशन हुआ ना, क्योंकि टू और टू का मतलब टू का रिलेशन फाइव के साथ भी है और फोर का रिलेशन फाइव के साथ है। दिखाई दे रहा है आपको मेनी टू वन मतलब क्या, मेनी, मेनी मतलब बहुत सारे, ठीक है, तो बहुत सारे एलिमेंट्स का रिलेशन एक के साथ हो सकता है। जैसे वन का इमेज थ्री है तो थ्री का इमेज भी थ्री है, ठीक है, टू का इमेज फाइव है तो फोर का इमेज भी फाइव है। तो ये होता है आपका मेनी टू वन रिलेशन। याद रखिएगा, नाम से याद रखोगे तो आपको जल्दी याद होगा। वन टू वन, एक का रिलेशन एक के साथ, many to one, many to one मतलब क्या, कई लोगों का रिलेशन किसी एक के साथ, ठीक है। तो ये हो गया आपका मेनी टू वन रिलेशन। अब अगर मैं आपसे इसमें डोमेन और रेंज पूछूं तो बहुत ही सिंपल है, आप बता सकते हो ना, अभी अभी तो सीखा था, अब इसमें क्या डिफिकल्ट है बताना। चलो अ, सबसे पहले यहाँ पे तो रिलेशन लिखते हैं, ठीक है, हम रिलेशन लिखते हैं उसके बाद तभी तो बता पाएंगे ना। तो रिलेशन यहाँ पे वन का थ्री के साथ है, टू का फाइव के साथ है, फिर थ्री का थ्री के साथ है और फोर का फाइव के साथ है, ठीक है। तो ये यहाँ पर रिलेशन है। अब बताइए यहाँ पे डोमेन क्या होगा। अगर हम आपसे डोमेन पूछे तो, तो देखो इसका डोमेन ये हो जाएगा। डोमेन अभी अभी बताया था, ये होता है ना पहले प्लेस पे जो नंबर होता है वन टू थ्री फोर, ये सभी आपके डोमेन हो जाएंगे वन टू थ्री फोर, ये सभी डोमेन। अगर रेंज पूछूं तो, तो दूसरे प्लेस पे जो नंबर है वो आपका रेंज हो जाएगा, यानी three five three five, okay, three five three five. अच्छा दो दो बार है ना, तो दो दो बार नहीं लिखने का, बस थ्री फाइव लिख दो, हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका रेंज, क्योंकि ये बार बार रिपीट हो रहा था तो यहाँ पे आपको पता है ना सेट के अंदर रिपीटेशन इज नॉट अलाउड, कितने बार तो सीख चुके हो, तो फिर यहाँ पे वही गलती हम कैसे दोहरा सकते हैं, थ्री और फाइव ही आएगा, ठीक है। अच्छा कोडोमेन अगर पूछूँ तो कोडोमेन, तो इसके जो सारे एलिमेंट्स हैं उनको आप लिख दीजिएगा, वो कोडोमेन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका मेनी टू वन रिलेशन, यानी कई लोगों का रिलेशन किसी एक के साथ होता है तो उसको हम कहते हैं मेनी टू वन रिलेशन, ठीक है। अब नेक्स्ट हम क्या देखेंगे, इनटू रिलेशन और फिर ऑन टू रिलेशन। तो सबसे पहले इसको समझते हैं, फिर मैं आपको ये भी समझाती हूँ, ठीक है। तो onto relation, onto relation मतलब क्या, जैसे कि ये आपका, अच्छा यहाँ पे ये देखो सेट ए था, ये सेट बी था, हम्म, और यहाँ पर ये आपका सेट ए है, ये सेट बी है, ये सेट ए है और ये सेट बी है, ठीक है। तो यहाँ पर पता है क्या हो रहा है, जैसे थ्री का रिलेशन वन के साथ है, फिर थ्री का रिलेशन और टू का रिलेशन फोर के साथ है, ज़ीरो का रिलेशन फोर के साथ है, फिर वन का रिलेशन नाइन के साथ है, थ्री का रिलेशन नाइन के साथ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो सेट बी के एलिमेंट्स हैं वो सब के सब क्या हो चुके हैं, मतलब सबका प्री इमेज सेट ए में है। ऐसा कोई भी एलिमेंट यहाँ पे दिखाई दे रहा है क्या जिसका प्री इमेज सेट ए में ना हो? कोई नहीं है। वन का प्री इमेज देखो थ्री, फोर का प्री इमेज, फोर के दो प्री इमेज है, एक तो माइनस टू और दूसरा क्या है जीरो। नाइन के दो प्री इमेज है, माइनस वन और थ्री। तो ऐसे रिलेशन को हम क्या कहते हैं, ऑन टू रिलेशन कहते हैं। यानी सेट बी में कोई भी ऐसा एलिमेंट खाली नहीं है, ठीक है, सबका रिलेशन किसी ना किसी के साथ है। वन का रिलेशन भी है, फोर का रिलेशन भी है और नाइन का भी रिलेशन है, है ना। कोई भी ऐसे खाली इधर आपको दिखाई दे रहा है एकदम आइडल बैठा हो, नहीं, सबके सब क्या हो चुके हैं, बिजी हो चुके हैं, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, ऑन टू रिलेशन कहते हैं, ठीक है। इसमें अगेन आपसे अगर डोमेन और रेंज पूछा जाए तो आप बता सकते हो बहुत ही सिंपल तरीके से, अब तो आपने सीख भी लिया है, है ना। तो ये हो गया ऑन टू रिलेशन, जिसको सर्जेक्टिव भी कहा जाता है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। अब लास्ट में हम लोग इनटू रिलेशन की बात करेंगे। तो ये इनटू रिलेशन क्या होता है, ध्यान से देखो, जैसे माइनस टू का रिलेशन जीरो के साथ है और जीरो का रिलेशन जीरो के साथ है, ठीक है। ऐसे माइनस वन का रिलेशन टू के साथ है और उसके बाद वन का रिलेशन वन के साथ है, ठीक है। फिर यहाँ पे थ्री का रिलेशन फोर के साथ है, ऐसे, ठीक है। तो अभी इस रिलेशन को हम क्या बोलेंगे, इनटू रिलेशन। तो इसमें हो क्या रहा है, ऐसा क्या है इसमें कि हम इसको इनटू रिलेशन बोले, क्या है यहाँ पे? तो देखो ध्यान से, ये जो आपका थ्री है, ठीक है, थ्री, इसका कोई भी प्री इमेज यहाँ पे नहीं है, मतलब थ्री का रिलेशन किसी के साथ नहीं है, ये अकेला हो गया है, ठीक है। तो जब ऐसा होता है यानी सेट बी में एक या फिर एक से ज़्यादा एलिमेंट्स ऐसे खाली बैठे रहेंगे, यानी उनका रिलेशन किसी के साथ नहीं होगा, तो ऐसे रिलेशन को हम क्या कहते हैं, इनटू रिलेशन कहते हैं। जैसे वन का देखो, वन का प्री इमेज इसमें है, टू का भी है, जीरो का भी है, फोर का भी है, लेकिन थ्री का ही नहीं है, ठीक है, थ्री का नहीं है। तो ऐसे एक या फिर एक, कम से कम एक तो होना चाहिए, एटलीस्ट वन तो ऐसा खाली बैठा हुआ होना ही चाहिए। जैसे इसमें एक भी खाली नहीं बैठे थे, सबके सब बिजी हो चुके थे, लेकिन इसमें ये खाली बैठा है, ठीक है, ये थ्री क्या है, खाली बैठा है, समझ में आया आपको? तो ऐसे रिलेशन को हम क्या कहते हैं, इनटू रिलेशन, ओके। एक या फिर एक से ज़्यादा एलिमेंट्स अगर यहाँ पे ऐसे खाली बैठे रहेंगे, उनका रिलेशन किसी के साथ नहीं, तो ऐसे रिलेशन को आप बोल दोगे इनटू रिलेशन, ठीक है। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, है ना, लेकिन आ, समझने का प्रयास करोगे तो समझ में आएगा। इस ये देखो, इन दोनों में तो कोई भी कंफ्यूजन नहीं हो सकता, वन टू वन रिलेशन, एक का एक के साथ, मेनी टू वन, बहुत सारे लोगों का एक के साथ, ठीक है। और इन दोनों में थोड़ा सा कंफ्यूजिंग आपको हो सकता है, तो पहले इसको समझो। ऑन टू मतलब एक भी खाली नहीं रहना चाहिए, सबका आ, मतलब सबका रिलेशन होना चाहिए, यानी सब लोग बिजी होने चाहिए, और इसमें एक या फिर एक से ज़्यादा एलिमेंट्स खाली होने चाहिए, ठीक है। तो उसको हम क्या कहते हैं, इनटू रिलेशन कहते हैं। समझ में आया आपको? तो ये था पूरा बेसिक कंसेप्ट। अभी इसके आ, मतलब और हम ज़्यादा आगे नहीं जाएंगे।
अब डायरेक्टली हम एक्सरसाइज को स्टार्ट करेंगे और जो कुछ भी हमको सीखना है सब एक्सरसाइज में ही सीखेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को हम यहीं पे रुकते हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम डायरेक्टली एक्सरसाइज वन स्टार्ट करेंगे, जो काफ़ी इजी है, आपको फटाफट से सारे क्वेश्चन समझ में आएंगे, ठीक है। अभी इसको लेकर के ज़्यादा कंफ्यूज मत होइएगा, आप डायरेक्ट एक्सरसाइज 1.2 में मिलिएगा, ठीक है। तो चलो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।